नमस्कार दोस्तों, Get Success 247 के एक और न्यू वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो राजस्थान के अंदर वर्तमान में नई भर्तियों से संबंधित मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट आ गया है। साथ ही साथ इसके साथ जो आपके डाउट्स निकल रहे हैं वो भी ले रहा हूँ साथ साथ में, है ना। राजस्थान में नई भर्तियों से संबंधित जो कर्मचारी चयन बोर्ड है उसका नया Exam Calender जारी कर दिया गया है। आ, उसमें कुछ चीज़ें रिवाइज की गई है। जो पहले जो Exam Calender आया था, चाहे बा, बात करें अगर पशु परिचर वगैरह इन सभी वैकेंसीज़ की, और CET के बारे में नोटिफिकेशन आ गया है, CET की नई भर्तियाँ आ गई है, उनके भी एग्जाम डेट निकल गए हैं। तो पशु परिचर और CET इन सभी की जो एग्जाम डेट्स है, नई एग्जाम डेट्स है, वो जारी कर दी गई, यानी कि चेंज हुआ है। लेकिन एक और चीज़ ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट वैकेंसीज थी जिनकी अभ्यर्थी काफ़ी दिनों से डिमांड कर रहे हैं और काफ़ी समय से वेट कर रहे हैं कि ये वैकेंसी आनी चाहिए थी, बात करें JEN की, पटवारी की, ग्राम सेवक की, लैब असिस्टेंट की, तो इन वैकेंसियों के बारे में इस नए Exam Calender में बिल्कुल भी जिक्र नहीं किया गया है, है ना। तो JEN के बारे में अगर मोस्ट इंपॉर्टेंट कहूँ ना, तो बहुत समय से वेट कर रहे हैं विद्यार्थी, तो इन वैकेंसीज को तो गायब ही कर दिया है। हाँ, मानता हूँ कि जो पुरानी वैकेंसीज है उनके नोटिफिकेशन निकल चुके हैं, उनकी एग्जाम डेट बता दी गई है, लेकिन फिर भी इन वैकेंसीज को पूरी तरीके से कर्मचारी चयन बोर्ड अभी तक तो भूल गया है। ये मान लीजिए इस साल में तो इनके एग्जाम्स होने से रहे, है ना। JEN के बारे में करें, लैब असिस्टेंट के बारे में करें, बहुत सारे अभ्यर्थी वेट कर रहे थे कि इनकी कुछ ना कुछ एग्जाम डेट तो निकाल दे कम से कम, है ना। तो इनके बारे में पूरी डिटेल से कुछ भी बात नहीं की गई है, हालांकि इनकी एग्जाम डेट भी नहीं बताई है। तो पूरी पूरी बात करेंगे और उसके बाद में पहले आपको Exam Calender बताऊंगा, वहाँ पे कौन सी भर्तियाँ कब तक आ जाएगी वो भी बता दूंगा साथ साथ में, साथ में इन भर्तियों के बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को एंड तक पूरा देखिएगा। तो देखिए दोस्तों, ये आपका कर्मचारी चयन बोर्ड का नया Exam Calender है, संशोधित परीक्षा कैलेंडर है, है ना। इनमें कुछ चेंजेस किया गया है, अलग अलग भर्तियां हैं जिनके अंदर देखिए जो अभी हाल फिलहाल में कनिष्ठ अनुदेशक भर्ती है उसकी भी एग्जाम डेट बता दी गई है। अब देखिए पर्यवेक्षक महिला जो आंगनवाड़ी वाली है ना, जो नॉन CET के अंदर है, एग्जाम उसका है 22 जून को। कनिष्ठ अनुदेशक फिटर का जो बिना CET के भर्ती है 26 जून को उसका एग्जाम है। फिर है कनिष्ठ अनुदेशक, अब इसमें ट्रेड है अलग अलग, ये अपनी अपनी ट्रेड देख लेना। रेफ्रिजरेशन और एयर कंडीशनिंग वाली है, टेक्नीशियन वाली, ये भी बिना CET के नॉन CET है, 27 जून को इसका एग्जाम है। फिर कनिष्ठ अनुदेशक है इलेक्ट्रीशियन, ये भी बिना CET के 29 जून को है। पर्यवेक्षक महिला सीधी भर्ती है ना, CET जिसमें ग्रेजुएशन मांगा गया है, CET ग्रेजुएशन वाली जो भर्ती है, ये पुरानी वाली ग्रेजु CET की बात कर रहा हूँ मैं, ना। ये CET जिन्होंने दी हुई है वो इसमें अप्लाई कर पाएंगे। 13 जुलाई इसका एग्जाम है। बात करें कनिष्ठ अनुदेशक मैकेनिकल डीजल की, नॉन CET है ये भी, 27 जुलाई को एग्जाम है। फिर है आपका छात्रावास अधीक्षक ग्रेड सेकंड, इसमें CET ग्रेजुएशन मांगा है जिन्होंने पहले वाला दिया हुआ है CET ग्रेजुएशन, वो वाले 28 जुलाई, इनके फॉर्म्स वगैरह आप सभी को पता है कि चालू है अभी, 28 जुलाई को इसका एग्जाम है। फिर छात्रावास अधीक्षक जो अल्पसंख्यक मामला विभाग वाला है, जिसमें CET ट्वेल्थ मांगा है, 1 और 2 अगस्त को है 2024, इसमें भी जो पुराना वाला CET है वही चलेगा, 1 और 2 अगस्त को इसका एग्जाम है।
अगली बात करें लिपिक ग्रेड सेकंड कनिष्ठ सहायक जो LDC की भर्ती है, जिसमें CET टेन प्लस टू यानी कि CET ट्वेल्थ मांगा है पुराना वाला, इसके फॉर्म्स भी चालू है, ग्यारह अगस्त को इसका एग्जाम है। पर्यवेक्षक महिला अधिकारिता जो महिला सुपरवाइजर की वैकेंसी है बेसिकली, इसमें CET ग्रेजुएशन मांगा है पुराना वाला, सात सितंबर को एग्जाम है, इसके भी फॉर्म चालू है। अब यहाँ पे देखिए ये जो दो भर्ती है ना, ये समान पात्रता परीक्षा स्नातक स्तर परीक्षा 2024 यानी कि जो CET है ग्रेजुएशन वाली नई वाली, उसका नोटिफिकेशन आने वाला है और उसके एग्जाम कब है, 21, 22, 23 और 24 सितंबर को, है ना। पहले सितंबर इन डेट्स को उसका पशु परिचर का था, लेकिन अब उसको हटा दिया गया है यहाँ से। और शीघ्र लिपिक यानी कि जो स्टेनोग्राफर अभी नई भर्ती आई हुई है, इसके फॉर्म्स वगैरह चालू है आपके, नोटिफिकेशन आ चुका है। ये नॉन CET वैकेंसी है, पाँच अक्टूबर को इसका एग्जाम होने वाला है। और CET जो स्नातक स्नातक सॉरी सीनियर सेकेंडरी जो ट्वेल्थ वाली CET है नई वाली, उसके एग्जाम देखिए तेईस, चौबीस, पच्चीस और छब्बीस अक्टूबर को होंगे। उसके बाद कनिष्ठ अनुदेशक कंप्यूटर प्रयोगशाला वाला नॉन CET में है, सोलह नवंबर को एग्जाम है। और आगे बढ़ते हैं, ये कनिष्ठ अनुदेशक की है, देखिए अलग अलग कनिष्ठ अनुदेशक है, रोजगार योग्यता वाला है, उसका सोलह नवंबर को एग्जाम है। कार्यशाला गणना और विज्ञान कनिष्ठ अनुदेशक वाली, इसका तेईस नवंबर को एग्जाम है। कनिष्ठ अनुदेशक अभियांत्रिक ड्राइंग वाला नॉन CET जो है एक दिसंबर को इसका एग्जाम है। अब देखिए पशु परिचर की एग्जाम डेट के बारे में बात करते हैं, नॉन CET में है, बिना CET की भर्ती है ये, ये पंद्रह, सोलह, सत्रह और अठारह दिसंबर को है। पहले सितंबर में था, फिर अब बढ़ाकर इसको दिसंबर कर दिया गया है, ठीक है। कनिष्ठ अनुदेशक ड्राफ्टमैन सिविल वाला नॉन CET, कनिष्ठ अनुदेशक इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक नॉन CET, कनिष्ठ अनुदेशक information and communication technology non CET, कनिष्ठ अनुदेशक mechanical motor vehicle non CET, इन सभी के साथ में है बताई गई एग्जाम, ठीक है। ये सारे जो कनिष्ठ अनुदेशक ही है नीचे सारे अलग अलग ट्रेड है, इनके जनवरी फरवरी माह 2025 के अंदर संभावित बताई गई है, यानी कि इन भर्तियों की जो एग्जाम डेट्स है वो जारी कर दी गई है। पुराने वाली CET से जो भर्तियां होनी थी वो सारी पहले ही हो गई है, है ना, उनकी एग्जाम डेट्स बता दी गई है। नई वाली जो CET है ये रही आपकी समान पात्रता परीक्षा जो CET है स्नातक स्तर, ये आपकी सितंबर में होगी। और समान पात्रता परीक्षा जो ट्वेल्थ वाली है, ये ट्वेल्थ हो गई, ये ग्रेजुएशन वाली हो गई, ठीक है। तो ये सितंबर में है और ये आपकी अक्टूबर में है, ठीक है। अब बात करते हैं इनके नोटिफिकेशन की, है ना। अगर नोटिफिकेशन इन दो से चार दिनों में आचार संहिता लगने से पहले पहले आ जाता है तो बहुत अच्छी बात है, और हो भी सकता है क्योंकि जिस हिसाब से बोर्ड एक्टिव है तो इनके नोटिफिकेशन निकाल भी सकता है अभी हाल ही में, ठीक है। और अगर नोटिफिकेशन अभी नहीं निकलते हैं तो कहीं ना कहीं मई एंड और जून स्टार्टिंग में जरूर आएंगे, क्योंकि फिर जून के बाद टाइम ही कितना बचेगा, सितंबर में तो फिर एग्जाम है, है ना। अगर जून की बात करें, अगर जून में आता है फिर आपका महीना बचता है आपका जुलाई और अगस्त, क्योंकि सितंबर में तो एग्जाम है स्नातक वाला CET का, तो CET का नोटिफिकेशन या तो जून में या फिर अभी भी आ सकता है, कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है क्योंकि अभी आचार संहिता आपकी लगी नहीं है, उससे पहले पहले नोटिफिकेशन जारी किया जा सकता है। बात करें दोनों की ही, ठीक है। और स्टेनोग्राफर का नोटिफिकेशन आ ही चुका है, तो इन दो भर्तियों के बारे में तो हम बात कर चुके हैं जो नई आ रही है।
अब बात करते हैं उन भर्तियों के बारे में जो मैंने आपको स्टार्टिंग में कहा था कि जो भर्तियां आनी चाहिए थी, जिनके बारे में थोड़ा बहुत अगर एग्जाम डेट भी बता दिया जाता, बता देते हैं तो भी अच्छा होता, तो उनके बारे में बात कर लेते हैं। तो अब देखिए दोस्तों, इन भर्तियों के बारे में बात करते हैं। जैसे बेसिकली JEN है, पटवारी है, ग्राम सेवक है, लैब असिस्टेंट है, ये कुछ भर्तियां ऐसी थी जो विद्यार्थी वेट कर रहे थे कि शायद इनके बारे में डिस्कस कर दिया जाएगा नए Exam Calendar में। कहीं ना कहीं अगर वैकेंसी नहीं आती है तो कोई बात नहीं, इनकी अगर एग्जाम डेट भी बता देते ना, इनकी अगर एग्जाम डेट भी बता देते, चाहे 2025 की बताओ, मैंने आपको पहले ही कहा था कि नोटिफिकेशन चाहे इस साल आ जाओ, लेकिन एग्जाम जो है वो अगले साल ही देखने को मिलेंगे। तो अब इनकी पॉसिबिलिटीज़ क्या है, बात करूँ JEN, पटवारी, ग्राम सेवक, लैब असिस्टेंट। देखिए ग्राम सेवक तो थोड़ा सा मैंने बात आपको पहले ही कहा था कि थोड़ा डिले होगा, लेकिन JEN, पटवारी और लैब असिस्टेंट ये तीन भर्तियाँ ऐसी थी जिनका वेट काफ़ी समय से विद्यार्थी कर रहे थे। तो इन तीनों भर्तियों का नोटिफिकेशन अब जो जारी होगा वो जून के बाद होगा। जून के बाद कभी भी, अब कोई फिक्स महीना नहीं है, जून से लेकर दिसंबर होगा इसी साल में। JEN का जो नोटिफिकेशन है वो आपका इसी साल जारी होगा, चाहे जून में हो, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, टोटल छः से सात महीने पड़े हैं, उनमें कभी भी जारी हो सकता है। लेकिन अब बात आती है इसके एग्ज़ाम की, तो एग्ज़ाम कहीं ना कहीं जनवरी फरवरी के बाद, यानी कि 2025 के अंदर जनवरी फरवरी के बाद ही होगा, क्योंकि इस साल के जो जितने भी एग्जाम्स थे कर्मचारी चयन बोर्ड के, उन्होंने अपना जो Exam Calendar है उसमें जारी कर दिए हैं कि भाई ये ये एग्ज़ाम हम इन इन तारीख को करवा रहे हैं, तो वो तो उन्होंने बता दिए हैं। लेकिन अब जो नई भर्तियाँ आनी है JEN की, पटवारी की, लैब असिस्टेंट की, तो इनके नोटिफिकेशन कहीं ना कहीं अब जून के बाद ही देखे जाएंगे, है ना। आ, ये तो बिना CET की वैकेंसी है JEN वाली, लैब असिस्टेंट वाली, कहीं ना कहीं पटवारी को भी CET से बाहर ही देखा जा रहा है। अगर इंक्लूड किया भी जाता है अगर CET के अंदर तो उसका नोटिफिकेशन अलग से आ जाएगा, ठीक है। तो अब जिन्होंने भी CET नहीं दिया है ना पुराना वाला, एक चीज़ वो भी ध्यान रखिएगा कि आप जो CET वाला नोटिफिकेशन है इस बार वाला ज़रूर दे दें, ताकि कोई भी अदर एग्जाम से आप वंचित ना रहे, ठीक है। पुराना वाला जिन्होंने नहीं दिया है तो वो ज़रूर दें। और इसके अलावा कोई आपका डाउट रहता है तो कमेंट बॉक्स में पूछ लेना। ये वाला वीडियो अगर आपको पसंद आया तो इसे लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें। चैनल पे पहली बार आए हो, पहली बार विजिट करे हो तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को क्लिक जरूर करें। तो दोस्तों धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।